नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल report Panda में एक बहुत बड़ी breaking news के साथ, और ये breaking news निकल कर आ रही है सातवां वेतन आयोग से जुड़ी। जी हाँ दोस्तों, इन कर्मचारियों का महंगाई भत्ता दस फीसदी बढ़ा और इन पेंशनर्स को भी मिलेगा इसका लाभ। जी हाँ दोस्तों, seventh pay commission latest news today. सरकार ने अपने इन कर्मचारियों का महंगाई भत्ता दस फीसदी बढ़ा दिया है और पेंशनर को भी इसका लाभ मिलेगा और इस बढ़ोतरी के चलते इनके वेतन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको फटाफट बता देता हूं कि किन कर्मचारियों और किन पेंशनर्स को मिलेगा इसका लाभ, क्योंकि बढ़ोतरी के आदेश जारी किए जा चुके हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस आदेश के बाद अब आपको बढ़ा हुआ पैसा कब से मिलेगा। और दोस्तों पूरी जानकारी के लिए आप मेरा ये वीडियो पूरा अंत तक देखें। और दोस्तों अगर अभी तक आप मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले और मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं सातवां वेतन आयोग से जुड़ी पूरी जानकारी। दोस्तों आप देख सकते हैं seventh pay commission latest news. Rajasthan की अशोक गहलोत सरकार ने राज्य के कर्मचारियों को सातवें वेतन मान का लाभ देते हुए राहत दी है। जी हाँ दोस्तों, अभी इस समय बहुत बड़ी राहत दी है अपने कर्मचारियों के लिए। कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में दस फीसदी का इजाफा किया गया है। इसके चलते इनके वेतन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी। यह लाभ राजस्थान रोडवेज के कर्मचारियों को दिया जाएगा। इस मंजूरी के बाद राजस्थान रोडवेज प्रबंधन द्वारा सेवानिवृत्त कर्मचारी की पेंशन में दस प्रतिशत महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी के आदेश जारी किए जा चुके हैं। राजस्थान राजपथ परिवहन निगम के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नवीन जैन ने ये आदेश जारी किए हैं। उन्होंने बताया कि अभी तक पेंशन प्राप्त कर रहे सेवानिवृत्त कर्मचारियों एवं अधिकारियों के लिए भी राज्य शासन द्वारा दस प्रतिशत महंगाई भत्ते में इजाफे के आदेश किए गए हैं। इसके अनुसार ही राजस्थान रोडवेज के भी पेंशनर्स व अधिकारियों के महंगाई भत्ते में दस प्रतिशत का इजाफा मान्य किया गया है। मुख्यालय से जारी आदेशानुसार गत एक मार्च 2020 से नगद एवं जुलाई 2019 से फरवरी 2020 तक माह आठ की अवधि के लिए आदेश बाद में जारी किए जाएंगे। प्रदेश में है सात लाख कर्मचारी, रोडवेज के सोलह हज़ार। राजस्थान में करीब सात लाख सरकारी कर्मचारी हैं, वहीं रोडवेज में सोलह हज़ार कर्मचारी हैं। इन कर्मचारियों को सरकार ने अभी पिछले वर्ष जुलाई में घोषित महंगाई भत्ते की किस्त दी है। जनवरी में घोषित DA की किस्त अभी बकाया चल रही है। राजस्थान में सरकार का कर्मचारियों से समझौता है कि केंद्र के समान वेतन दिया जाए। यही कारण है कि केंद्र द्वारा महंगाई भत्ते की किस्त घोषित होते ही यहाँ भी सरकार को यहाँ इसका भुगतान करना पड़ता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये न्यूज़ आपके लिए वैल्यूएबल होगी। तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर बताएं और मेरे इस चैनल report Panda को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.